हमारे देश की भूमि पहली बिटी भड़वीर और क्रांतिकारी महान सपूतों की जन्मभूमि रहे। भारतवर्ष में यन कै क्रांतिकारी भड़वीर योद्धा वेन जौन आध्यात्मिक, सामाजिक, राजनीतिक और सैन्य क्षेत्र में अपना बुद्धि विवेक, साहस और धैर्य और वीरता को काम करिक देश दुनिया में देश समाज की बड़ी सेवा करिक सात समुद्र पार मातृभूमि और जन्मभूमि को नौ रोशन कर दीनी। देश का यन सपूत सदा याद करे जांदना। उत्तराखंड की या देवभूमि पुराण समय में जै तै उत्तर कुरु का नौ से जाने जांदू छो, वीर नारियों की और वीर पुत्रों की भूमि रहे। गढ़वाल हिमालय की ये वीर भूमि की गौरवशाली सैन्य परंपरा में कई वीर सैनिक और सेनापतियों की गौरव गाथा यख का जनमानस में हमेशा हमेशा का वास्ता रची बसी छ। यानी अद्भुत वीर सैन्य परंपरा और अदम्य साहस को परिचय देने वाला छन ऐतिहासिक घटनाक्रम और पेशावर क्रांति का महानायक वीर चंद्र सिंह गढ़वाली। देश आजाद होने से पहले सशस्त्र शांतिपूर्ण पेशावर सैन्य क्रांति का जनक महानायक वीर चंद्र सिंह गढ़वाली को जन्म 25 दिसंबर सन अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी में पौड़ी गढ़वाल चौथान पट्टी का रैणसेरा गांव में ठाकुर जलोत सिंह भंडारी का घर में हुए छो। वो पहाड़ी गांव का बिना पढ़िया लिखा किसान छा। शुरुआती गांव की शिक्षा का बाद वो चंद्र सिंह गढ़वाली तय भी पढ़े लिखे नहीं सकी छा, पर अपनी घर की स्थिति देखी चंद्र सिंह गढ़वाली ने खुद ही मेहनत से पढ़न लिखनु सिखा ली छो। अपना स्वभाव का कारण चंद्र सिंह गढ़वाली तय गांव में भड़ बोले जांदू छो। गांव में फौजियों देखिक गढ़वाली जी की भी फौज में भर्ती होने की बड़ी इच्छा रहे, पर घर की रजामंदी न होने पर ये चुपचाप लैंसडाउन भर्ती होने को चल गए। और यह मालूम होंदू कि 3 सितंबर सन 1914 तय वख पहुंचिक 11 सितंबर सन 1914 तय गढ़वाल राइफल में भर्ती हुए गए। अंग्रेजों को राज और पहला विश्व युद्ध का नौसी जाने जान वालो ये समय में 1 अगस्त सन 1915 और गढ़वाली सैनिकों की दगड़ी यूं तय फ्रांस भेजेगी। वख बिटी फरवरी 1916 में लैंसडाउन वापस आ गए। गढ़वाली जी ने अंग्रेजों की तरफ से ये युद्ध में मेसोपोटामिया और सन 1918 में बगदाद की लड़ाई में भाग लीनी। पहला विश्व युद्ध खत्म हो जाने का बाद चालाक और मतलबी हुकूमतन कई सैनिकों तय निकालन और कईयों की तरक्की का पद कम कर दीनन। गढ़वाली जी भी ये में शामिल छा। हवलदार से सिपाही बनोण पर जब यून सेना की नौकरी छोड़ने को मन बनाई तो अधिकारियों का समझौण पर कि उनकी तरक्की को ख्याल रखे जालू और ऊं सणी कुछ दिन की छुट्टी भी दे दीनी। ये दौरान गढ़वाली जी परम श्रद्धेय गांधी जी का संपर्क में भी एगेन। सन 1920 में गढ़वाली जी तय की बटालियन समेत वजीरिस्तान भेजेगी। यहाँ का बाद उनकी तरक्की भी होएगी। वख बिटी वापस आने का बाद यूं को ज्यादा समय आर्य समाज का कार्यकर्ताओं का दगड़ी बीती। देश प्रेम को भाव पैदा हुए यू अंग्रेजू शासन सत्ता तणी रास नहीं आए और यूं तय खैबर दर्रा का नजदीक भेजी दीनी। ये दौरान गढ़वाली जी हवलदार मेजर हुए गए छा। पेशावर में ये वक्त आज़ादी की क्रांति की पूरी लौ जगी छे। आज़ादी का ये संघर्ष व क्रांति तय दबाण व कुचलने की अंग्रेजों ने पूरी कोशिश करी। 23 अप्रैल सन 1930 को हवलदार मेजर चंद्र सिंह गढ़वाली का नेतृत्व में रॉयल गढ़वाल राइफल का सैनिकों देश की आजादी का वास्ता लड़ने वाला निहत्या पठान यानी जनता पर गोली चलाने से इनकार कर दीनी छो। बिना गोली चलाया और बिना बम फटिया ही पेशावर में इतना बड़ू धमाको हुए कि दुनिया में बड़ी ताकतवर माने जाने वाली अंग्रेजी शासन सत्ता भी हक्की बक्की रहेगी। उनका खुट्टों निस जन जमीन खिसकी गए हो। पेशावर की घटना सी बटालियन तय बड़ू दर्जा मिली व सम्मान मिली और गढ़वाली जी पेशावर क्रांति का नायक और महानायक बन गए। पेशावर की ये घटना का बाद अंग्रेजों की आज्ञा न मानने कारण यूं सैनिकों पर मुकदमा चले, जो की पैरवी श्रद्धेय बैरिस्टर मुकंदी लाल जी द्वारा करेगी। बहुत कोशिश का बाद मौत की सजा उम्र कैद में बदलेगी। गढ़वाली जी की सारी संपत्ति जब्त करेगी। सन उन्नीस सौ उनतीस में गांधी जी का अल्मोड़ा औण पर गढ़वाली जी ऊँ सणी मिली छा। गांधी जी सी गढ़वाली जी ने एक टोपी मांगी की पैरी और ये टोपी को मान रखने को बोले। सन 1930 में चंद्र सिंह गढ़वाली तय चौदह वर्ष की सजा का बाद एबटाबाद जेल भेजेगी। कई जेल बदलेन फिर सजा कुछ कम होण और 11 वर्ष जेल का बाद 26 सितंबर सन 1941 ईस्वी तय आजाद करेगी। अपनी जन्मभूमि में प्रवेश वर्जित होण का कारण यूं सणी जगह जगह भटकण पड़ी। आखिर में वर्धा सरदे गांधी जी यानी बापूजी का पास चली गए न। गांधी जी यूं से बहुत प्रभावित हुए। हिम्मत और साहस को यन अनोखो प्रदर्शन देश का स्वतंत्रता आंदोलन का इतिहास में एक अनोखी घटना छ, जो तत्कालीन राजनीतिक शीर्ष नेतृत्व व स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों द्वारा करे गया देश सेवा का कामों से कै भी रूप में कम नहीं छ। गढ़वाली जी का बारे में तभी तो गांधी जी ने बोली छो कि अगर मैं एक गढ़वाली और मिल गए होंदो तो देश कब को आजाद हुए गए होंदो। 8 अगस्त सन 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन में यून सक्रिय भागीदारी करी और तीन साल का वास्ता गिरफ्तार हुए। फिर सन 1945 में यूं तय वक्त से आजाद करेगी। गढ़वाली जी सन 1944 में कम्युनिस्ट बन गई छा। 22 सितंबर सन 1946 में यूं का सहयोग से गढ़वाली जी गढ़वाल में प्रवेश कर सकेन। आज़ादी का बाद गढ़वाल से चुनाव लड़ी, किंतु बिना संसाधनों का जीत हासिल नहीं कर सका। एक अक्टूबर सन उन्नीस सौ उनासी ईस्वी को चंद्र सिंह गढ़वाली जी को लंबी बीमारी का बाद निधन हुएगी। पेशावर अमर क्रांति का जन्मदाता महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी वीर चंद्र सिंह गढ़वाली जी को जीवन आजादी का बाद भी संघर्षमय बन्यु रहे। अपना वसूल का वास्ता जीवन भर लड़दा रहन, पर कै का अग्नि कतई झुकी नीन। आजादी का बाद गढ़वाली सैनिकों की सर्वोच्च सत्ता का खिलाफ पेशावर की ई घटना तय राजनीतिक सत्ता द्वारा मात्र बगावत या विद्रोह मानिक यूं तय कोई सहयोग व सम्मान नहीं मिले। सन उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी में भारत सरकार द्वारा यूं की याद में एक डाक टिकट जारी करेगी। सन उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में यूं वीर सैनिकों तय स्वतंत्रता संग्राम सेनानी को दर्जा मिली व पैंसठ रुपए पेंशन की जानकारी मिलती, पर भला गढ़वाली जी तय यू कने स्वीकार हुए सकतु छो। गढ़वाली जी मोतीलाल नेहरू, पंडित जवाहरलाल नेहरू, पंडित गोविंद बल्लभ पंत, सरदार वल्लभ भाई पटेल आदि नेताओं से भी मिला छा। गढ़वाली जी को माननु छो कि देश का खातिर जो बेड़ी जेल में उनका हाथ पैर ऊपर लगी छन वो उनका वास्ता मर्दों को जेवर छन। देश का इतिहास में आजादी का तुरंत बाद पेशावर की घटना को वो महत्व नहीं दिएगी जो मिलियो चेंदु छो। पेशावर की घटना का बारे में नेताजी सुभाष चंद्र बोसन बोली छो कि ऊसणी आजाद हिंद फौज की गठन की प्रेरणा रॉयल गढ़वाल राइफल का जवानों की बगावत से मिली। अब देश आजाद होने से कोई रोक नहीं सकदू। गढ़वाल औण पर गढ़वाली जी को स्वागत सत्कार हुए। तत्कालीन राजनेता व उनको दल वे पचे नहीं सक्या। एक समाज सेवक का रूप में उन शराब का खिलाफ, गरीबी और भूखमरी व विकास का वास्ता खूब संघर्ष करी। ये संघर्ष को खामियाजा उनकी पत्नी भागीरथी देवी तय भी भुगतन पड़ी। वो कोटद्वार में भरतनगर तथा चंद्रनगर जैते गैरसैंण बोलदना उत्तराखंड की राजधानी बनोण का पक्षधर था। रेल लाइन बिछोण की भी उनकी सोच रहे, पर सत्ता की तत्कालीन राजनीति उनका वास्ता वरदान न बनी अभिशाप ही बनी रहे। गढ़वाली जी को संघर्ष रॉयल गढ़वाल की महान सैन्य परंपरा और भारतीय राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन का इतिहास की एक अनूठी घटना छ। देश की आजादी में जय को बहुत बड़ू योगदान छ। राज्य सरकारन पर्यटन स्वरोजगार योजना, राजकीय मेडिकल कॉलेज श्रीनगर गढ़वाल तथा कई सड़कों को नौ भी गढ़वाली जी का नौ पर रखी क यूं तय सम्मान देने को अच्छो प्रयास करी। यूं का राष्ट्र का वास्ता करया संघर्ष का वास्ता यूं को बार बार नमन और विनम्र प्रणाम छ।